जिले ने गुरुवार को 10 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद परशासन ने कंटैन्मेंट इलाखों को तवरित रूप से सीव कर दिया जिले में कोरोना रोग्यों की संख्या लगातार बरती जा रही है जिले में गुरुवार को कोरोना के 10 नए पॉजिटिव केस सामने आए है इनमेंसे 5 हनुमान का टाउन के वार 35 से एक टाउन की प्रोफेसर कोलोनी से एक जंक्शन जबकी 3 जिले के 9 कसबे से समान दीत है चिकिसकों के अनुसार टाउन की प्रोफेसर कलोनी के जिस विक्ति की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है वहाँ प्रोफेसर कलोनी में 28 जून को पॉजिटिव पाए गए युवक का पिता है था उनके वाड़ 35 के पाँचों पॉजिटिव रोगी रेलवे स्टेशन के नजदीक रहने वाले है इन पाँचों की चार दिन पहले बिहार से लोटने की ट्रेवलर हिस्ट्री है इसी परकार जंक्शन के जिस विक्ति के सेंपल की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है वह है एक केमिकल फैक्ट्री का मजदूर बताए जा रहा है उसकी भी हाली में बिहार से लोटने की ट्रेवलर हिस्ट्री बताए जा रही है यह सबी 10 नई के इस गुरुवार्दो कहर को विकानेर से आई 30 जून को भेजे गए 218 सैंपल में से 206 सैंपल की रिपोर्ट में पॉजिटिव पाए गए है इन 206 में से 10 पॉजिटिव के अलावा 7 सैंपल रिपीट भी मांगे गए है जबकि 189 सेंपल की रिपोर्ट नेगेटिव आई है इससे पहले 28 जून को भी टाउन की प्रोफेसर कलोनी में एक करोना पॉजिटिव केस मिला था करोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद परसासन की उसे संदित इलाकों में कर्फ्यू लगा दिया गया है कि वार्ट नमर 35 में पहांच पोजिटिव केस हैं कोरोना से तो अब हम यहां कर्फ्यू लगाने के चारी कर रहे हैं और यह कोरोना पोजिटिव आया इनको कर्फ्यू लगा रखा है कर्फ्यू लास्ट पोजिटिव आने के 14 दिन तक रहता है हमारे वेतन का बुक्तान करो हमारे वेतन नहां देने तथा इस्तीफे के लिए दॉबाब बनाने का विध्यालय परबंधन पर रा रोप लगाते वेए टाउन के नेहरू ममरियल चिलन स्कूल के शिक्षकों ने विद्यालय के समक्ष एक्तिर्थ होकर रोश जताया। नेहरू ममरियल चिलन स्कूल के बाहर विरोध परदर्शन कर रहा है अध्यापकों का कहना था कि वे अपने बकाया वेतन की मांग को लेकर एक्टिर्ट हुए हैं मार्ज से लेकर अब तक की सैल्डी का भुगतान विद्यालय परशासन की ओर से नहीं करवाया गया है राजा सरकार के निर्देशामसार उनसे 31 माई तक ऑनलाइन कक्षाई भी संचालित करवाई गई परंतु वेतन का भुगतान नहीं किया गया करीब दो महा पहले इसकी जानकरी परबंद समीती को दे चुके हैं लेकिन बकाया भुगतान करने की बजाए विद्यालय परबंदन की ओर से स्वेचा से इस्तिफा देने के लिए दबाव डाला जा रहा है अध्यापको का कहना था कि कोरोना महामारी के संकट में सभी को आर्थीक परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है करीब 10 दिन पहले जिला कलेक्टर बे लोग शिक्षा दिकारी को इस संधर में यापन सोब चुके हैं लेकिन अभी तक कोई कारवाई नहीं हुई उन्हें बताया कि 181 पोर्टल बर्बी शिकाइद दर्ज करवाई गई लेकिन उन्हें कहा कि राजय सरकार के निर्देशामसार किसी भी नीजी सस्ता की करमचरियों का वेतन नहीं रूका जा सकता और नहीं करमचरियों को निकाला जा सकता ऐसे में उनकी भी परशासनी कदि दिमपल सोनु आदि मौजूद थी अब रतन का बुस्तान करना पड़ेगा करना पड़ेगा स्कूल परशासन हाई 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 स्कूल की मनवानी नहीं चलेगी हम शीरी नहरू मैमॉरियल चिल्टरन स्कूल के टीचर हैं हमें मार्च मन्त से सैलरी नहीं दी जारी हमें चार मन्त हो जुए हैं और हमने एक कलेक्टर सर और पंचाए स्मीति beiden किय वह कारेवाई की है हमने पर हमारी सूनी ने जारी एपलिकेशन दी हैं हमने याные सूनी निजारी management भी मारी सूनी रही आज वन वीक हो गया हमें कारे मतलब application दिए पर हमारी सूनी निजारी और हमारी जो स्कूल की management है वह यह कह रही है कि collector भी अमारे पक्ष में हमने कीया हुआ है चाहे पूरा नुमानगर इकठा हो जाए लेकिन आपको salary ने मिलेगी हमने बह जैसे इन्होंने स्कूल में बलाया वैसे हम स्कूल में आये हर काम किया ओनलाइन सारा दिन ऐसे तो हमने पढ़ाया नहीं ओनलाइन हर हर हफते हर टेस्ट भी लेने सारा कुछ किया हमने वट हमें सेलरी नहीं दी जारी हमने मैननत किया और हमसे इस्तिफ़े की मांग की जारी है हमें हमारा वित्तन दिया जाए सरकार ने कहा है कि ना किसी को नोकरी से निकाला जाएगा तो फिर ये कौन होते हैं कि इस्तिफ़ा देंगे और ये जो management है ये कह रही है कि इस्तिफ़ा दे दो फीस नहीं मिलेगी 15 अपरेल तक सेलरी देंगे और भी स्कूल है ये तो है नहीं कि किसी को सेलरी नहीं मिल रही VM college, VM school चाहिए कोई भी है सबको सेलरी दी जा रही है ऐसे तो है नहीं आज हमने दरने बाजी की है कि हमें हमारा वेत्तन दिया जाए आप रिक्वेस्ट है management से कि हमें हमारी salary दी जाएं, क्योंकि पतने आपको आजा रथिक तंगी चल रही है, सबीके घर में और फिक तंगी नहीं है कि कि दिधा है, तवा पास salary दी जाए, आज हम लोग पूरा का पूरा स्टाफ हुआ है, नेर्वी मेमोरियल चिड्रों स्कूल के सामने इकठा हुआ है, क्योंकि गत दो-तीन माह से हम लोग हमारे वेतन की मांग कर रहे हैं, और हमारी तो समस्या है, उस समस्या से स्कूल परशाशन को मैनेजमेंट समीती है, उसको भी हमने आवगत कराय है, माननियक लेक्टर मोधय को भी ग्यापन दिया है, बुलोग शिक्षा अधिकारी को भी ग्यापन दिया है, लेकिन हमारी तो समस्या है, उनकी सुनवाई अब तक नहीं हो रही है, इसलिए हम एक रिक्वेस्ट है हमारी माननियक लेक्टर मोधय से भी, स सब्सक्राइब करने देश के सकती और जो वेतन है वेतन भी प्रुका नहीं जा सकते हैं वेतन जो सेली की दिमान करी है वो हम लोगों ने कथी समार्थ की सब्सक्राइब कर दी गई है जो पीछतर जाकर सेली ले ले लेएं सब्सक्राइब करना कशनपती ले अनला किby Ceil already said, सब्सक्राइब करें है जो उने की साइनी है जो प्राजन भाएंगे को यह सब पाइंगे ऊच्छार की सब्सक्राइब के लिए तर में कि अगूअगे यह सब आरोग मिच्छा वरने नास्तिफिक इलट पहले थी नास्तिफों को आ जो है। स्कूल खुलेगा, स्कूल खुलेगा, स्कूल खुलेगा लिए टीदों को बढ़ाना है। जदी जिसना करोना विद्वा उसके चार देन हम हमारे लिखर शोता आरे थी। शर्ली dai में परपर है। इनका में में नेका में एक सेखवा हा था इनको वादुए उसके till वो प्रिश्य दो है। मॉअसे के बदाज हो। जंक्शन पुलिस ने आर्म चेक्ट में गिर्फतार एक आरोपी को मार्पिट कर कार लूटने के परगण में एक आरोपी को प्रोडक्शन वारंट पर गिरफतार किया है पुलिस से मिली जानकरी के अनुसार टाउन के रहने वाले रामकुमार नामक विक्ती ने संधर में मकासर निवासी सुक्विंदर उर्फबगा के खिलाफ परिवाद दर्ज करवाते हुए जानकरी दी कि सुक्विंदर ने राजकुमार को अपने घर बुला कर उसके साथ मार और उसकी कार लूटकर फरार हो गया जंक्शन थाना परबारी नरेश गेरा ने मामली की जानकरी देते हुए बताया कि पूरोबें सुक्विंदर उर्फबगा को देशी कटे साइथ गिरफतार किया गया था और उपी को नियाला की अदिश पर जेशी करवा दिया गया था कार बनामदगी के लिए और उपी को पूरे प्रोडक्शन वार्ट पर गिरफतार किया गया है यह टाउन यह सी तो राजपू आ रहे हैं उसके दोरा एक परकंदल सुरवाया देता कि यह बदमास है सुक्विंदर उर्फबगा जो मक्का सरगाने माता है इसने उसको बलाया रूसके बाद तेरफटर बना कर मार्पिट की और उसकी कार अजार मोट कर ले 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 पूरू में इस मुल्जिन को देशी कट्रे से गृफ्तार किया गया था और नेले के अधेश से इस परक्रण में गृफ्तार किया गया और कारग्राम भी रन्य जो तो पीश हुए कोरोना महामारी के चलते विद्यार्चों को बिना परीक्षा के उतीरं करने की मांग को लेकर टाउन के नहरू मोमरील विदी महाविद्याले के चातर संख्पताजिकारियों ने उपाधहखष अभिशेक शार्मा की नेतरतों में गृफ्तार को घ्यापन सोपा ग्यापन में वताया गया है कि N.M. Law College में दिल्ली, हरियाना, पंजाब, सईतन्यारा जो से विद्याती पढ़ने आते हैं अगर अब परिक्षाइं होती हैं तो कोरोना संक्रमन की गंभीर समस्या फाइल सकती है यही नहीं अनेकों परिक्षात्री परिक्षा देने से वंचित रह सकते हैं इसलिए इस समय परिक्षाइं करवाना उचित नहीं होगा चातर संक्पताजिकरों ने ग्यापन में प्रथम वर्ष और दित्य वर्ष के साथ त्यत्य वर्ष के चातर चात्रों को पिछले दो वर्षों के ओसत अंक में दस परतिशत बढ़ा कर उतीरन करने की मा कुछ थी क्रिशी भूमी बेचान में फर्जी दस्तावेच तयार कर दोखा दरी करने के आरोप में जंक्षन पूरिस ने दो व्यक्तियों को गिरफता किया है जंक्षन पूरिस ने क्रिशी भूमी बेचान में फर्जी दस्तावेच बना कर चार सो बीशी करने के आरोप में दो व्यक्तियों को गिरफता किया है पूलिस से मिली जानकरी के अनुषार जंक्षन थाना में इस संधर में वरस 2019 को मुकदमा नंबर 535 पैंडिंग चल रहा था गोलुवाला निवासी जगतपाल ने मुकदमा दर्ज करवाते हुए जानकरी दी थी कि राजा राम नामक व्यक्ति से तीन भीगा जमीन खरीदी थी जिसकी कागजई कारवाई पूल्ड कर ली गई थी राजाराम ने अपने भाई के साथ मिलकर जमीन पर कबजा करने की कोशिश की लेकिन नाकामी मिलने पर शड़नतर रचकर राजाराम ने अपने भाईयों के साथ पिछली तारिक का इक्रार नामा तैयार करवा कर परिवादी जगतपाल के साथ 420 करने की कोशिश की संदर में जंक्षन खाना में मामला दर्थ होने के बाद FSL जांच में राजाराम द्वारा तयाद करवाया गया एकरार नामा फरजी पाया गया जंक्षन पुलिस ने बताया कि मामले में मुख्या रोपी राजाराम की जमानत हो गई है तथा स्टाम वेंडर विकास पारिक को कोर्ट में पेश कर नयाई कब रिक्षा में जेर भेज दिया गया है वहीं गवा लक्ष्मी नैन का रिमान मंजूर करवाया गया है पुलिस आरोपी से उस्ताज कर रही है करना करते हैं और वो फुद अपने सग्य भाई के साथ मिलकर यह अनुवान यह डाकर जब ट्यूब तसील हमारा गुलू आए तसील फिरी बंदा लगती है अवाम भी होती है रजिस्ट्री सब की चोड़ता है हनुआन के रक्तर इन्होंने बेक डेटल के इक्रार नामाति awkward blank श् Bread साजय किया करणकर मिलक्य तो मुझे पत्ता part in ने वाज़ी किया और यह खेल मेरे पर मुग्दों लिःटल वो अब फारा परूब हो गया है इनका फर्जी वरा F.S.L. जान से पकड़ने आ रहे हैं। दो मुजिमों को भी अरेस्ट कर रखा हैं। और एक की अग्रीन वेल हो भी है। तो अभी तीन और बाती है। कुल साथ ये मामना है सिटी अरा अर्माने अर्जेंसें का और उसमें संबुध्यार होने के स्वामें। जो स्वाम में रहे हैं। वो और लक्ष मी जाना हैं। गवाय। वर्ष दो जानोंटीस का मुतर्मन नुम्र 525 जो पेंडिंग चलता था। उसमें जमीन चर्ट्रेटर मेटल रख एपसल रिपोर्ट आने के बाद है। जो मुख्या जो रगराम है उसकी तो अगरिंग जमान्त हो गई है। उसको हर्ष करके नेलें पेश के लिए। इसी परकट में जो गवाह है लक्ष मिनाय। जमीन बेचान्द से टेटर मेटल था कि एक जमीन को बेशती आद रिष्की करवाती। और उसके बाद उस पार्टी को जमीन नहीं देड़ना जाते थे। इसलिए उन्होंने बेक डेट में एक स्टाम पेपर लेकर लेकर उसके ओपर लिखापड़ी करके। और खुट के भाई के नाम से एक खपड़ी की कही है। उसमें जो गवा है वो भी मुल्धिम है। स्टाम पेंडर भी मुल्धिम है। और खरीदने वाद बेशते होना। इस तरह से बाकियों की जो भूमी का एक उसकी विजास की जाले। जो भी मुल्धिम है। और अभी वक्तर ब्रेका हाजी रोता उच्छों देशमें के बाद। यू तो कई बार मुझे हसते देखा है। पर ये हसी कुछ और है। ये गहना मुझे पर जचता है। पर ये महज एक गहना नहीं। ये रूप रेका है मेरे मन की हस्ती खिलखिलाती लहरों की। जो आतुर थी अब तक मुझे पर सचने को। इसलिए ये गहना ही मेरा सच्छा श्रिंगार है। श्रिंगार है। श्रिंगार है। अरे बबलो, लॉगडाउन खुलते ही टहले निगल पड़े। मा मारी अभी फैली हुई है। शर्पंजी टहले नहीं। काम पे वापस जा रहे हैं। तुझे डर नहीं लगता वाइरस पकड़ लेगा। पहले थोड़ा बहुत डर लगता था। फिर पता चला कि अगर मैंने पूरी सावदानी बढ़ती तो यह बिमारी होने की संभावना कम है। सबसे महत्वपूर्ण है यह मास्क। काम पर मास्क हमेशा पहनूंगा। समय समय पर हाथ दोता रहूंगा। और दूसरों से हर वक्त कम से कम दो गज की दूरी बनाए रखूँगा। खुद को दूसरों को और अपने परिवार वालों को भी सुरक्षित रखूँगा। मेरी जमेदारी बनती है तुझे चेतामरी देना। जब देश के मेडिकल और सच्छता करमचारी रोज करुणा वायरिस से लड़ने का काम कर रहे हैं तो हमारी भी तो जमेदारी बनती है अपना काम करने की। बबली तुझे कुछ हो गया तो। हजारों लोग इस बिबारी को हरा कर ठीक हो चुपी है। और अगर किसी कारण मुझे ये बिमारी हो भी जाए। तो सरकार ने हस्पताल में हमारे इलाज के लिए प्रयाप्त विर्यवस्ता कर रखी है। ये घबराने का वक्त नहीं एक दूसरे का होसला बढ़ाने का वक्त है। अरे ऐसे क्या देख रहा है तू काम पे जाएगा मैं नहीं जाओंगा नाक नहीं कर जाएगी मेरी। मास्क। अरे नाक तो ढख लो। करोना वायर्ल से हमें लड़ाई जारी रखनी पड़ेगी और उससे डर कर नहीं पूरी साथदानी के साथ ढट कर चलिए। रुकी जिन्दगी को आगे बढ़ाएं। तेश को आत्मा निर्वर बनाएं। जय हिन। को 15 जुराई तक बढ़ा दिया गया है। इस संधर में कॉलेज प्रचारे में विस्तार से जान कर दी। राजकिया नहरु मोमरील महविद्याले में शेक्षणिक सत्र 2020-21 के लिए सनातक दीतेवे तिरतेत तथा सनातक उत्तर उत्तराद्र में परवेश नमीनिकर्ण के लिए विद्यार थी। परिक्षा तथा परिणाम की परतिक्षा किये बिना ही 15 जुलाई तक पिछले वर्ष की एप्लिकेशन आइडी द्वरा इमित्तर पर परवेश शुलक जमा करवा सकते हैं। संदर में पराचारया नरेंदर सिंग भामू ने बताया कि आयुक ताल्या कोलेज शिक्षा के आदेशानुसार परवेश नमीनिकर्ण परकिर्या हेतु महाविद्याले में आने की आवशकता नहीं है। कार्मोनत प्रथम वर्ष के विद्यार्थी, दीत्य वर्ष में, दीत्य वर्ष के विद्यार्थी, दिरत्य वर्ष में तथा सनात कोत्तर के विद्यार्थी, उत्राद्र में परवेश यतु अब 15 जुलाई तक आउनलैन परवेश शुलक ईमित्तर पर जमा करवा सकते हैं। उन्होंने बताया कि नीमित विद्यार्थों की अप्लेकिशन आईडी इमित्तर पर पोस्टिंग कर दी गई है, समय पाठी तथा पूरो विद्यार्थों के लिए अभी तक परवेश की कोईति थी रजय सरकार्दवारा निर्धारित नहीं की गई है। औल्लाइन पर विद्यार्थी ही अगली कक्षाओं में शुर्प जमा करवा कर कारूमुनित हो सकते हैं। ओन्होंने बताया कि सनातक पर्थम वर्ष एम सनात कोतर प्रवद्र की परिकरिया पिछली कक्षाओं के परिणामाने के बाद ही प्रारंब होगी। अभी केवल सना तक दीत्या एम्तिरते वर्ष तथा सनात को तरकशाओ हितु ही परवेश नविनीकरन की प्रकिरिया आरब की गई है में प्राइवेट अबिस्कुप लुड़यों करता हूं तो कैसे होगा तो अभी आपके बता दें कि इस प्रकार की कोई गाइड लाइन अब तक नहीं है कि जो प्राइवेट विद्यार्थियों को रेगलर होने की या एक स्टुडेंट को फीस परने की अभी कोई यह नहीं है नहीं गाइड लाइन आएंगे तब इसके बार में फास अब एक बात और है कि नो जुलाई से प्रिक्षा फ्रारम ठोरी है बच्दें यह बीक पूछ रहे हैं बार बार की नो जुलाई से प्रिक्षा किसकी होगी पर्थम वर्श वाड़ा पूस टेक मेरी होगी, नहीं होगी तो ये आपको आपके टेनल के माद्धियों को यह बा दो दो साथ चलेंगे दोनों लाइनों के साथ-साथ चलती हुए बचों को सोचल डिस्टेंसिंग को अपनाते हुए आना होगा और उनमें बापार बोले लगा जी जाएंगे बच्औो को सोशल इस्टेंसिंग और दो पारियों में एक्जाम होगे आठ से ग्यारा और शाम को तीन से च्छे म Forgive जो गैप हो इस लित लिए रखा गय है कि इसके दौरान हम सैनिटाइज करेंगो सारा जो तक्षा करक्शों को सैनिटाइज कियाएगा सभी तक्षा कर्शों को सेनिटाइज किया जाएगा जो बच्चे बार से आएंगे ये युनिवस्टी की ये गाइड लाइन्स है उसमें पश्ट रूप से का गया है कि प्रिक्षार थी अपने साथ सेनिटाइजर और पीने के पाणी साथ लेकर किया है मास्क लगा कर किया है अब और हमें यह जायक दिएगी है कि आप उनकना टamin चरूड करेंगे श्वास्ती बुडाकी सायता से और यदि को विध्यार्ती आको लगता है कि रिखार हम वानठी को लासिशाय करना ही तुसक्तर राप गाइस कि सक सब्सकर सें पर 20 क्रुषा करवाते तक्यों को ऐसे बिठाएंगे बच्छों को ताकि उनकी बीच में डिस्टेंस रहे दोग इसकी प्लूरी लिए पुलिस ने टाउन में कॉलेज फाटक के रजदीक नाकाबंदी कर मास्क नहीं पहनने वाले तथा यातायत निमों के अवेलना करने वाले वहांचालकों के चालान काटे स्वामी ने बताया कि पुलिस अदिक्षत के निदेशानुसार पुलिस द्वारा यातायत निमों का उलंगन करने वालों के खिलाफ निरंतर कारवाईया की जा रही है कोरोना संकरमन के चलते शोसल डिस्टेंसिंग के निमों की पालना सुनिश्चित करने के लिए भी पुलिस द्वारा परियास की जा रहे हैं कोलेज फाटक के रस्दीक नाकैबंदी के दोरान पुलिस ने 11 दुपहिया वानों के चालान काटे विए सरकार के निदेष ब्सार लोक दाउन की पालना में हावारी निम के तैज जो मस्व नहीं लगाते हैं सोचल डिसिजर दूरी में रिखते हैं तो भी दुपंदार करता है वो मस्व नहीं रिखते हैं कलेक्ट्टेट के सामने सडक के दोनों और गड़ों की कारण स्थानिया दुकांदारों को परिशाने का सामना करना पड़ता है थानिया दुकानदारों ने नगर परिशद से इन गड़ों को जल्द भरवाने की मांग की है जंक्शन में कलेक्टेट के सामने नगर परिशद द्वारा सडक के दोनों और निर्मानकरे के चलते खुदाई कर काम को दीच में छोड़ दिया गया है लंबे समय से गड़ों को नहीं भरा जा रहा इसके चलते कलेक्टेट के समक्स दुकानदारों ने अपत्ती जताते हुए इन गड़ों को शिगर पातिशिगर भरने की मांग की है दुकानदारों का कैना है कि नगर परिशद वारा सडक के दोनों तरफ फुटपात बनाने का काम करवाया जा रहा था लेकिन काफी समय बीच जाने के बाद भी निर्मानकरे को पूरा नहीं किया जा रहा वहीं सडक की खुदाई कर गड़ों को खुला छोड़ दिया गया है दुकानदारों का कैना है कि डिस्टिक हैटकवाटर होने के बावजूद नगर परिशदी सुर्प कोई धार नहीं दे रही गड़ों की वज़े से स्थानिय दुकानदारों को दुकानों में आने जाने में परिशानियां दरपेश आ रही हैं ऐसे में कई दुकानदारों ने इन गड़ों को खुदी भरना शुरू कर दिया है दुकानदारों ने नगर परिशत से इसकार्यों को जल्दी पूरा करवाने और दुकानदारों को रहत देने की मांग किया है। अब समझ मिन्यार क्या बना रहे हैं। दुकानदारों को जो यहां क्लाइंट आते हैं उनको परिशान युक्ति दुकानओं में जाने के लिए तो यह अनवस रूप से गड़े करके छोड़ती हैं। जिनको बढ़ने की जुमवरी और रोड त्यार करने की जुमवरी नगरपलिकान मांग करती है। जो अन्द की कर रही है। हम यह मांग करते हैं कि यह दौनों तरफिन के जोके लगे रोड के और यहां क्लेक्टर है जिला एक पर्टर मिनिस्पेल यह तो यहां साथ सुद्रा रहे। मेरी भी यहां इलेक्टर के सामने बिता है। और आज के लिए बस इतना ही। कल फिर हाजिर होता हूं नहीं समचारों के साथ तब तक के लिए नवसकार।